कोडिंग टुटोरियल में आपका स्वागत है आज के इस कोडिंग टुटोरियल के अंदर में आपको 5 ऐसी फ्री यूई किट्स देने वाड़ाओ जिसे आप एजिली डाउनलोड कर सकते हैं और आपकी एप्लिकेशन के लिए उसे यूस कर सकते हैं तो अगर आपको ये 5 यू किट्ट जिसके अंदर वेक्टर फाल्स अविलेबल है 25 स्क्रेंश अविलेबल है पॉप इन्स फॉंट फैमिली यूज के गई है और वेल ओर्गेनाइज लेयर हैं हमारे पास और उसके साथ हमें बहुत ही अच्छी यूई डिजाइन देखने को मिलती है और इसके कलर कोड पूल्स भी आप देख सकते हैं जो इजी टू सी और इन सभी डिजाइन आप डाउनलोड कर सकते हैं फॉर अफ़ फ्रे और उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आप इस डिजाइन को देख सकते हैं और थैंक्स पर स्क्रोलिंग ऐसा लिखा हुए है नेक दी गई है और 100 से ज्यादा इसके कॉंपोनेंट्स है मिन्स यह जो टेक्स इल्यूस्ट्रेशन वगेरा हो गया वो और अर्गनेज लेयर है और फ्री फॉन्स है और इल्यूस्ट्रेशन भी फ्री है तो आप इसे भी चेकाउट कर सकते हैं इसे डाउनलोड करके सीथे फिग यह एक सोशल मेडिया एप की युई डिजाइन है जो फैल स्क्रेंट के अंदर अवैलेबल होती है जिसके आप प्रोफिल स्क्रेंट जैख सकते हैं यह उसकी स्प्लै स्क्रेंट है उसके बाद यह हमारे है messaging screen है और इस तरीके से feed वगेरे होके total five screens मिलती है जिसके अंदर splash screen, profile page, news feed, messages, screen and conversation screen मिलती है उसके बाद हमारे पास है food app के लिए यह यह बहुत ही अच्छा food app लगा मुझे क्योंकि इसके अंदर total 16 screens हमें मिलती है free UI design के साथ यहां पर आप देख सकते हैं उसके splash screen और इनके color codes और mobile की screens आप देख सकते हैं इतनी अच्छी हमें screen देखने को मिलती है आप चाहे तो इन सभी को use कर सकते हैं इससे ज्यादा information हमें यहां पर मिल जाती है यह Figma के अंदर बनाई गई design से sorry Adobe XD के अंदर तो आप इससे भी check out कर सकते हैं उसके बाद है हमारे पास to go UI kit इस kit के अंदर हमें food app की UI kit मिलते हैं अगर यह previous से थोड़ा change है कुछ अलग design के साथ हमें देखने को मिलते हैं तो उसके highlights देख सकते हैं beautifully crafted है free typography है चुकि हर एक पंप्लेट में available है organized layer components customizable है और easy to edit है यह सारे पंप्लेट्स उसके कुछ screens आप देख सकते हैं यह रही हमारी preview means splash screen उसके बाद account के लिए है navigation drawer है dashboard design कुछ ऐसा है detail activity है उसके बाद card के लिए है इन सबी चिसके लिए यह आपे दे गई है आप इसे भी check out कर सकते हैं यह figma compatible है आप इसे figma के अंदर easily edit कर सकते हैं अगर आपको यह coding tutorial अच्छा लगया तो इसे like किजे और share कर दीए अपने दोस्तों के साथ चैनल सब्सक्राइब करना महुत भूलेगा thanks for watching coding tutorials आपके अंदरे अपके यह Human